Hello friends, welcome back to Prabha law classes. आज हम Partnership एक्ट 1932 का पार्ट थर्ड करेंगे, जिसमें हम डिफरेंसेस देखेंगे किसमें, company में और partnership फर्म में क्या डिफरेंस होता है और पार्टनर्स और को-ओनर में क्या डिफरेंस होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डिफरेंस देखेंगे partnership फर्म और company में। partnership फर्म में अगर गवर्निंग की बात करें तो जो partnership है वो गवर्न होती है Indian Partnership Act 1932 से, और जो कंपनीज हैं वो गवर्न होती हैं इंडियन कंपनीज एक्ट 2013 से। क्रिएशन की अगर बात करें तो जो partnership फर्म होती है वो म्यूचुअल एग्रीमेंट यानी कि म्यूचुअल कॉन्ट्रैक्ट के बिहाफ पर एग्जिस्टेंस में आती है। लेकिन वहीं पर अगर हम company की बात करें तो company का जो क्रिएशन होता है वो उसका इनकॉर्पोरेशन के थ्रू होता है, यानी कि जब तक company का निगमन नहीं हो जाता, उसका रजिस्ट्रेशन नहीं हो जाता, निगमन का जो भी प्रोसेस है सारा कंप्लीट नहीं हो जाता कंपनीज एक्ट के अकॉर्डिंग, तब तक वो company की कैटेगरी में नहीं आती है। वहीं रजिस्ट्रेशन की अगर हम बात करें तो partnership का रजिस्ट्रेशन वॉलंटरी होता है, यानी कि आपकी इच्छा पर डिपेंड करता है, आप चाहो तो partnership का रजिस्ट्रेशन करा सकते हो, अदरवाइज ऐसा कोई बाउंडेटरी नहीं है। company की अगर बात करें तो company का रजिस्ट्रेशन कराना कंपलसरी होता है। मैनेजमेंट की अगर बात करें तो जो partnership फर्म का मैनेजमेंट होता है वो उसके पार्टनर्स ही संभालते हैं, जबकि जो company होती है उसका मैनेजमेंट उसके डायरेक्टर संभालते हैं। लायबिलिटी की अगर बात करें तो partnership फर्म में जो पार्टनर्स होते हैं उनकी लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है, यानी कि जो भी लायबिलिटीज हैं partnership फर्म की वो सारे पार्टनर्स में इक्वली इक्वली डिवाइड होती हैं। वहीं company की अगर बात करें तो company में लिमिटेड लायबिलिटी होती है और जो उसके मेंबर्स होते हैं वो अपने शेयर के और जितने की उन्होंने गारंटी दी हुई होती है सिर्फ उसी पार्ट तक ही वो लायबल होते हैं पे करने के लिए लायबिलिटीज को। नेक्स्ट आपकी कंट्रेक्चुअल कैपेसिटी में अगर देखें तो partnership फर्म जो एग्जिस्टेंस में आती है वो एक कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू आती है, जबकि जो company होती है उसका इनकॉर्पोरेशन होता है। इसलिए जो partnership फर्म होती हैं वो अपने नाम से कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकती हैं। क्यों? क्योंकि वो लीगल पर्सन नहीं होती हैं, आर्टिफिशियल पर्सन की कैटेगरी में नहीं आती हैं। जबकि company का इनकॉर्पोरेशन हुआ होता है, उसका सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, उसका विधिक अस्तित्व होता है अलग से, इसलिए company अपने नाम से कोई कॉन्ट्रैक्ट भी कर सकती है, कोई प्रॉपर्टी भी खरीद सकती है और बेच सकती है, कुछ भी कर सकती है अपने नाम से। जबकि partnership फर्म में partnership फर्म के नाम से ऐसा कुछ भी नहीं किया जा सकता। अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट करना भी है या कि प्रॉपर्टी सेल या परचेज करनी भी है तो partnership में partnership के फर्म के जो मेंबर्स होते हैं, पार्टनर्स होते हैं, वो अपने नाम से कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। नेक्स्ट, नॉर्मल सी बात है, सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं होती है partnership फर्म की और company की होती है। नेक्स्ट अगर हम कहें कि ये म्यूचुअल एजेंसी है तो यस, partnership म्यूचुअल एजेंसी है, क्योंकि आपस में पार्टनर्स मिल करके सारा काम करते हैं और एक पार्टनर्स के किए गए कार्य के लिए दूसरा पार्टनर भी लायबल होता है। जबकि पार्टनर जो company होती है उसमें ऐसा नहीं होता है, उसमें म्यूचुअल एजेंसीज नहीं होती हैं। नेक्स्ट आपका नंबर ऑफ मेंबर, जैसे हमने आपको बताया था कि जो मिनिमम रिक्वायर्ड है वो टू है, यानी कि कम से कम दो मेंबरशिप मेंबर होने चाहिए, पार्टनर्स होने चाहिए partnership फर्म में, और मैक्सिमम फिफ्टी हो सकते हैं। वहीं पे अगर company की हम अगर बात करें तो एक प्राइवेट company में मिनिमम टू और मैक्सिमम टू हंड्रेड मेंबर्स हो सकते हैं, और अगर पब्लिक company की बात करें तो मिनिमम सेवन और मैक्सिमम अनलिमिटेड, यानी कि अधिकतम की कोई सीमा नहीं है। क्यों? क्योंकि पब्लिक company बड़ी company होती है, इसलिए उनके लिए कोई लिमिट बनाना इज नॉट गुड. नेक्स्ट है हमारा को-ओनर और पार्टनर में डिफरेंस। सबसे पहले को-ओनर देख लेते हैं क्या होता है। को-ओनर होता है कि जब दो पर्सन किसी सेम प्रॉपर्टी पर अपना टाइटल होल्ड किए हुए होते हैं, यानी कि उस पर अपना स्वामित्व रखते हैं और उस पर समान दोनों एक जैसा कब्जा रखते हैं और उसका यूज करते हैं, तो इस स्थिति में वो उस प्रॉपर्टी के को-ओनर कहलाते हैं। जो को-ओनर होते हैं उनका वैसे तो पार्ट स्पेसिफाइड होता है, यानी कि जो प्रॉपर्टी होती है वो उसमें होता है कि इतना हिस्सा आपका है इस प्रॉपर्टी में, इतना हिस्सा आपका है इस प्रॉपर्टी में, ठीक है, दोनों का हिस्सा स्पेसिफाइड होता है। लेकिन जो प्रॉपर्टी होती है वो अनडिवाइडेड होती है, यानी कि उस प्रॉपर्टी का डिवाइडेशन नहीं हुआ होता, वो अविभक्त स्थिति में होती है। A co-owner share is transferable. अब यहाँ पे जो को-ओनर होता है यानी कि सहस्वामी, हम हिंदी में कहें तो सहस्वामी जो होते हैं उनका जो अपना पार्ट होता है अपने अपने पार्ट को ट्रांसफर कर सकते हैं, ठीक है। Also a co-owner share is inheritable independently and is capable of being mortgage, encumbered और ऑफर्ड एज सिक्योरिटी। अब यहाँ पर ये ये कह रहा है कि जो को-ओनर होते हैं उनका जो अपना अपना पार्ट होता है वो चाहे तो उसको ट्रांसफर कर सकते हैं। ट्रांसफर में हो सकता है उसको मॉर्टगेज रख दें, यानी कि बंधक रख दें, लीज पर दे दें, पट्टे पर दे दें, ये उनके पार्ट है, वो अपने पार्ट को कैसे भी यूज कर सकते हैं। बाय कंडीशन में अगर जो को ओनर है उसमें से एक की डेथ हो जाती है तो हेरिटेबल होता है, यानी कि जो उसके लीगल हियर्स होते हैं उनको ट्रांसफर हो जाता है उसका वो जो प्रॉपर्टी में पार्ट होता है। इन शॉर्ट जो को ओनर होते हैं वो अपने अपने अनडिवाइडेड स्पेसिफाइड पार्ट के क्या होते हैं, फुल्ली एक तरह से कहा जाए तो ओनर होते हैं, वो अपने पार्ट को किसी को भी ट्रांसफर कर सकते हैं। तो चलिए आप देखते हैं डिफरेंस।
It arise from agreement. Partners जो होते हैं वो कैसे बनते हैं? एग्रीमेंट के थ्रू, आपस में एग्रीमेंट करते हैं तभी तो, यानी कि कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तभी तो पार्टनर बनते हैं। अब वहीं पे अगर CO-OWNERSHIP की अगर हम बात करें तो जो को ओनर होते हैं उसमें हो सकता है कि कॉन्ट्रैक्ट हो भी, यानी कि किसी कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू भी वो को ओनर हो सकते हैं और विदाउट कॉन्ट्रैक्ट भी वो को ओनर हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम विदाउट कॉन्ट्रैक्ट की बात करें तो अगर एक पर्सन है, उसके दो सन हैं और उसकी डेथ हो जाती है ए पर्सन की, तो वहाँ पर जो उसके बी और सी जो दोनों बेटे हैं वो क्या बन जाएँगे, उस एक ही प्रॉपर्टी के दोनों को ओनर बन जाएँगे। अब वहाँ पे तो कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ है लेकिन वो को ओनर बन चुके हैं, इसलिए यहाँ पे कहा है कि it may और may not be arise from agreement. अब दूसरी चीज़ ये, अगर हम कॉन्ट्रैक्ट के बिहाफ पे अगर कहें तो दो पर्सन हैं, अगर वो मिलकर के कोई प्रॉपर्टी परचेज करते हैं तो उनका एक एग्रीमेंट बनेगा ही बनेगा, तो एग्रीमेंट के थ्रू भी हो सकती है CO-OWNERSHIP और विदाउट एग्रीमेंट भी हो सकती है। नेक्स्ट है purpose of partnership is to carry business. जो पर्पस होता है partnership का वो होता है बिजनेस चलाना, जबकि जो आपकी CO-OWNERSHIP होती है उसमें उनका जो पर्पस होता है वो हो भी सकता है कि वो बिजनेस करें और नहीं भी, मोस्टली जो है बिजनेस का नहीं होता है। यानी कि अगर दो को ओनर हैं और कोई प्रॉपर्टी वो परचेज कर रहे हैं, किसी प्रॉपर्टी के वो ओनर हैं, तो अगर वो उसे रेंट पे दे देते हैं तो रेंट पे उन्होंने दे दिया है तो इस रेंट पे देने से जो उन्हें प्रॉफिट हो रहा है उस प्रॉफिट को ये नहीं कह सकते कि वो पार्टनर हो गए हैं, वो को ओनर हैं, ठीक है। तो और वहाँ पे उनका जो प्रॉफिट है वो बिजनेस में काउंट नहीं होगा। जबकि अगर जो दो ओनर हैं और वो क्या करते हैं, दो पर्सन हैं और वो उनका काम ही यही होता है सेल और परचेज करना, प्रॉपर्टी डीलर जैसे कहते हैं, तो वहाँ पे वो क्या, वो फिर कन्वर्ट हो जाएगी partnership में, जैसे ही उनका जो पर्पस है वो कन्वर्ट हो जाएगा आपका बिजनेस में। नेक्स्ट है आपका मिनिमम पार्टनर। अभी हमने देखा ही था कि partnership में टू पार्टनर हो सकते हैं और मैक्सिमम फिफ्टी हो सकते हैं, जबकि जो CO-OWNERSHIP होती है उसमें मिनिमम तो टू पार्टनर होने ही होने चाहिए, अदरवाइज जो मैक्सिमम लिमिट है इसमें कोई लिमिट नहीं है, कितने भी को ओनर बन सकते हैं। Next, A partner cannot transfer his right and interest to any person without consulting his partner. एक पार्टनर जो होता है वो अपने जो partnership है उसकी, वो अपने उस partnership के राइट को किसी और को ट्रांसफर नहीं कर सकता जब तक कि वो जो अदर पार्टनर्स है उनकी जो है कंसेंट ना ले ले। जबकि जो CO-OWNERSHIP होती है, अब मैंने अभी पीछे आपको बताया था को ओनर में कि जो को ओनर होता है वो अपने जो पार्ट होता है उसका ओनर होता है, अब वो उस पार्ट को ट्रांसफर भी कर सकता है, ठीक है। तो यहीं पे अगर देखा जाए तो a co-owner can transfer his rights and interest without the consent of the other co-owner. अगर कोई किसी प्रॉपर्टी के दो को ओनर हैं तो उसमें से जितना उसका हिस्सा बनता है वो उसकी मर्जी है कि वो किसी और को ट्रांसफर कर दे, उसके लिए उसे अपने दूसरे जो को ओनर है, साथ वाला है, उसकी कंसेंट की जरूरत नहीं होगी। Next, partnership can be dissolve on the insolvency, death, misconduct etcetera और अ पार्टनर। अब यहाँ पे क्या है, जो partnership होती है वो डिसॉल्व हो जाती है, उसमें से अगर एक पर्सन भी इंसॉल्वेंट हो गया है या डेथ हो गई है या मिसकंडक्ट है या आगे जो हमने पीछे partnership में कंडीशन देखी थी अगर वो हो जाता है तो partnership क्या होती है, डिसॉल्व हो जाती है। लेकिन जो CO-OWNERSHIP होती है वो डिसॉल्व नहीं होती है इन किसी भी ग्राउंड से। नॉर्मल सी बात है कि अगर एक को ओनर की डेथ हो गई है तो वो जो उसके लीगल एयर्स होते हैं वो उस प्रॉपर्टी के ओनर बन जाते हैं, तो ओनरशिप बनी रहती है CO-OWNERSHIP। तो ऐसे अगर किसी को ओनर की डेथ अगर हो जाती है तो उस कंडीशन में जो CO-OWNERSHIP है वो खत्म नहीं होती। नेक्स्ट आपका, a partner is an agent of the firm for the purpose of business of the firm. अब हमने जब partnership पढ़ा था तो उसमें देखा था कि एक पार्टनर दूसरे पार्टनर का एजेंट भी होता है और एक पार्टनर के द्वारा किए गए काम का जो दूसरा पार्टनर होता है वो भी लायबल होता है। लेकिन CO-OWNERSHIP में ऐसा नहीं होता है। Co-owner are not agent to one another, वो एक दूसरे के एजेंट नहीं होते हैं। जो भी को ओनर में से कोई सा भी पर्सन हो, पार्टनर मेंबर हो, वो अपने द्वारा किए गए काम के लिए खुद ही लायबल होगा, ना कि दूसरा को ओनर होगा। तो आज हमने डिफरेंस देखा है partnership और company में, partnership और CO-OWNERSHIP में। And at last, thanks for watching. Please like, share and subscribe. और uh, हमारी partnership की वीडियो चल ही रही है और uh, अगर किसी और टॉपिक पे uh, आपको वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Take care, have an.